Bihar में Dengue के मामले लगातार बढ़ ही रहे हैं। भागलपुर और पटना में केस अधिक मिले हैं। भागलपुर में Dengue की रफ्तार अधिक तेज है। Dengue से बचाव को लेकर स्वास्थ्य विभाग की ओर से ग्राम पंचायतों में और नगर पालिका क्षेत्रों में नगर निकायों के द्वारा एंटी लार्वा दवा का छिड़काव सघन रूप से शुरू हो गया है। अस्पतालों में दवा और मेडिकल कॉलेजों में प्लेटलेट्स की उपलब्धता की मॉनिटरिंग भी शुरू हो गई है। राज्य में इस वर्ष अब तक तीन नए Dengue के मामले पाए गए हैं। इसमें पटना जिले में अब तक 146 और भागलपुर जिले में 133 Dengue के मरीज पाए गए हैं। इन दोनों शहरों में अधिक केस की वजह से मेट्रो और स्मार्ट सिटी के कारण हो रहे निर्माण कार्यों को लेकर बताया जा रहा है। स्वास्थ्य विभाग के अपर निदेशक डॉक्टर अशोक कुमार का कहना है कि किसी भी जिले से Dengue के मरीज के मरने की सूचना नहीं मिली है। सभी जगह पर अस्पताल अलर्ट मोड पर है। उन्होंने बताया कि सिवान, छपरा और शिवहर जैसे जिले में एक भी Dengue के केस नहीं मिले हैं। सरकारी स्तर पर सोमवार से प्रत्येक दिन Dengue की समीक्षा की जाएगी। समीक्षा में जिलों से प्राप्त रिपोर्ट के अनुसार आगे की कार्रवाई भी की जाएगी। अपर निदेशक ने बताया है कि वह Dengue के बढ़ते मामलों को लेकर शुक्रवार को भागलपुर जा रहे हैं, वहां इसकी समीक्षा भी होगी। मालूम हो कि राज्य में साल दर साल Dengue के मरीजों की संख्या बढ़ रही है। पिछले आंकड़ों को देखें तो 2017 में राज्य में Dengue के कुल 1738 केस सामने आए थे और दो लोगों की मृत्यु भी हुई थी। विभाग के अनुसार 2022 में राज्य में Dengue के एक लाख उनतालीस हजार बहत्तर नए केस मिले थे और इस बीमारी ने 32 लोगों की जान भी ली थी। इस वर्ष सितंबर में सबसे अधिक Dengue के मामले मिलने की आशंका है। अब तक तीन सौ अंठानवे केस भी मिल चुके हैं। भागलपुर में Dengue के मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है। गुरुवार को 48 नए Dengue मरीजों की पहचान जांच के बाद हुई। बता दें कि सदर अस्पताल में जांच के बाद 33 Dengue के मरीज मिले हैं। मायागंज अस्पताल से 9 मरीजों को स्वस्थ होने के बाद छुट्टी भी दी गई। गुरुवार को मायागंज अस्पताल के फैब्रिकेटेड हॉस्पिटल में 60, एमसीएच वार्ड में 24 और मेडिसिन एचडीयू में 15 मरीजों का इलाज चल रहा था। इसमें से 25 मरीजों की रिपोर्ट एलिजा टेस्ट में पॉजिटिव आ गई। प्रभारी का ये कहना है कि सदर अस्पताल के ब्लड बैंक में एनएस वन एलिजा पॉजिटिव जांच के लिए अतिरिक्त किट खरीदा जा रहा है। कुल Dengue मरीजों में 10 की स्थिति गंभीर बताई जा रही है। Dengue मच्छरों को मारने के लिए सभी सरकारी अस्पतालों और आसपास में फॉगिंग कराई जाएगी। इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग की ओर से सदर रेफरल और अनुमंडलीय और पीएचसी अस्पतालों को फॉगिंग मशीन खरीदने के निर्देश भी जारी किए गए हैं। खरीदारी में राशि का भुगतान रोगी कल्याण समिति करेगा। पटना मुख्यालय स्तर से 8 सितंबर को इसकी समीक्षा भी की जाएगी। विभाग के द्वारा जारी निर्देश के बाद अस्पताल प्रबंधकों की ओर से मशीन की खरीदारी का प्रयास भी किया गया, लेकिन भागलपुर में कहीं भी मशीन नहीं मिला।
अब कोलकाता से मशीन को मंगवाने की प्रक्रिया चल रही है। तय समय पर मशीन की खरीदारी नहीं हुई तो कार्रवाई तय होगी। बता दें कि पटना जिले में Dengue की रफ्तार तेज होने लगी है। बीते दो दिन से अब 20 के पार केस मिलने लगे हैं, जबकि इससे पहले हर रोज औसतन 10 से 12 के आसपास नए मरीज मिल रहे हैं। गुरुवार को जिले में 24 नए मरीज मिले हैं। इनमें से सबसे अधिक पाटलिपुत्र अंचल में तेरह लोग चिन्हित किए गए। यहाँ एक ही परिवार से दो लोग Dengue पॉजिटिव हुए हैं। इसके बाद कंकड़बाग में चार, अजीमाबाद में दो, नूजन राजधानी अंचल में दो Dengue के शिकार मिले। इसके साथ ही जिले में सक्रिय मरीजों की संख्या भी 170 के पार पहुंच गई है। बता दें कि 24 घंटे के अंदर पटना के पीएमसीएच, आईजीआईएमएस साथ ही एनएमसीएच के Dengue वार्ड में चार नए मरीज भर्ती किए गए, जबकि Dengue की रिपोर्ट निगेटिव आने के बाद एक मरीज पीएमसीएच और एक मरीज आईजीआईएमएस से डिस्चार्ज भी किया गया। वहीं सिविल सर्जन का ये कहना है कि शहर के पाटलिपुत्र, कंकड़बाग, महेंद्रू, ट्रांसपोर्ट नगर, फुलवारी शरीफ, दानापुर, राजीव नगर इत्यादि चौदह इलाकों को संवेदनशील घोषित किया गया है। यहां नगर निगम के सहयोग से दवा इत्यादि का छिड़काव और जमा पानी निकालने के निर्देश भी दिए गए। उन्होंने कहा कि जहां पानी जमा है वहां Dengue का प्रकोप भी मिल रहा है। जिन इलाकों में प्रकोप है वहां पर फॉगिंग और लार्विसाइडिंग का छिड़काव भी कराया जाएगा।